हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? Welcome back. ये है Marvel contest of champion का एक और एपिसोड सेवन एक्ट 7.1.5 का एपिसोड है। जल्दी से एंटर करते हैं। ओके तो गाइज मैं एंटर कर चुका हूँ। ये रही मेरी टीम एंड गाइज मैं पाथ लेने वाला हूँ यहाँ पे मिस्टर सिनिस्टर वाला, जिसमें लाइफ साइकिल लगा हुआ है, टेक्निकल सुपर सप्रेशन लगा, हर्ट लॉकर लगा है, इंडोमिनेटेबल लगा है, मतलब हीलिंग एबिलिटी रिवर्स नहीं हो सकती लेकिन प्रिवेंट कर सकते हैं हील करने से। व्हेनेवर टेक अटैकर, जब भी हम टेक अटैकर यूज़ करेंगे, अगर हम टेक अटैकर का स्पेशल अटैक यूज़ करते हैं तो डिफेंडर हील ब्लॉक हो जाएगा आठ सेकंड के लिए, और अगर उस आठ सेकंड में हमने फ्यूरी गेन किया तो हमारा अटैक रेटिंग सेवेंटी परसेंट बढ़ जाएगा कुछ सेकंड के लिए। तो यहाँ पे मिस्टर सिनिस्टर वाला पाथ ले रहा हूँ, इसके लिए मैं परफेक्ट काउंटर लेके आया हूँ, वो है वॉरलॉक। वॉरलॉक ही इसको मार पाएगा और हर्ट लॉकर लगा हुआ है, तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना होगा। यहाँ पे कुछ बूस्ट है जो एक्सपायर होने वाले हैं, उन्हें यूज़ कर लेते हैं। अच्छा, अच्छा है कि एक्सपायर ना हो। यहाँ पे हम अटैक बूस्ट यूज़ कर रहे हैं एंड यहाँ पे मुझे लगता है मैं चैम्पियन बूस्ट भी यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पे थर्टी परसेंट बूस्ट बढ़ा दिया है हेल्थ एंड फोर्टी परसेंट हमारी यहाँ पे अटैक रेटिंग बढ़ चुकी है। मिस्टर सिनिस्टर के साथ फाइट है, यहाँ पे लाइफ साइकिल है। आप सभी लोगों को पता है लाइफ साइकिल में करना क्या होता है। ज़्यादा से ज़्यादा हमें नॉकडाउन करना पड़ेगा ताकि जो लाइफ साइकिल शील्ड का टाइम है वो हम मैक्सिमम कर पाए तीन सेकंड के लिए। यहाँ पे आप लोग देख रहे हो जितनी बार नॉकआउट करेंगे हर नॉकआउट में 0.5 सेकंड कम होता चला, मतलब बढ़ता चला जाएगा। यहाँ पे अगर आप लोग देखो आधे सेकंड के लिए वो नॉकआउट, मैं यहाँ पे एक और बार नॉकआउट करूँगा एंड एक सेकंड के लिए ऑफ हो जाएगी शील्ड। अब अब जैसे ही दूसरा नॉकआउट करूँगा फिर से वहाँ पे डेढ़ सेकंड के लिए हो जाएगी, फिर एक और नॉकआउट करूंगा दो सेकंड के लिए हो जाएगी। ऐसे ही हमको मैक्सिमम तीन सेकंड करना होगा। और जब भी फाइट को एंड करना है शील्ड हमेशा हमेशा ऑफ रहनी चाहिए, तभी जाके हम बंदे को मार पाएंगे। अगर नहीं मार पाए शील्ड ऑफ करके वो वन परसेंट से नीचे गिर गया तो ये रीजन करेगा टेन परसेंट, तो वो मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता। एंड गाइज यहाँ पे मैं हीलिंग एबिलिटी जो है हमने रोक ली है, रिवर्स नहीं हो सकती, पेट्रीफाई का यहाँ पे कोई यूज़ नहीं है। एंड यहाँ पे आप लोग देख रहे हो अभी तक मैंने लाइफ साइकिल शील्ड को मैक्सिमम नहीं किया है। एक और बार मुझे लगता है मेरे को नॉकआउट करना पड़ेगा। यहाँ पे हर्ट लॉकर टू लगा हुआ है तो मुझे यहाँ पे स्पेशल थ्री ही फेंकना पड़ेगा क्योंकि स्पेशल थ्री बन गया था। एंड फेंकते हैं स्पेशल थ्री, यहाँ पे डीजन भी मिलेगा ऐसे। ओके अब आप लोग देखो यहाँ पे अभी भी नॉकआउट किया, अगेन मैं नॉकआउट कर रहा हूँ। I think अब शायद मैक्सिमम टाइम हो गया होगा इसका शील्ड। ओके अब इससे कम टाइम नहीं होगा शील्ड का, तो नॉकआउट तो करते रहना पड़ेगा हमें, इसको मारता रहना पड़ेगा हमें। ध्यान हमें ये रखना है जब ये वन परसेंट पे होगा ये शील्ड ऑफ होनी चाहिए और तब जाके मेरे को इसको मारना है, वरना ये रीजन कर जाएगा। वैसे रीजन तो नहीं करेगा क्योंकि मैं इन्फेक्टेड करते रह रहा हूँ इसको, आ, लेकिन ये मरेगा नहीं, ये बात है कि ये मरेगा नहीं। एनीवे कोई नहीं, आ, हमने शील्ड को ऑफ रखा है अभी फ़िलहाल, मैक्सिमम टाइम पे लेके गए हैं। पहले तो हमको ये हमारा अब मेन मकसद ये है कि हमें सबसे पहले यहाँ पे इसको वन परसेंट पे पहुँचाना है। यहाँ पे स्पेशल हर्ट लॉकर टू लगा हुआ है यहाँ पे, तो मुझे स्पेशल वन नहीं तो स्पेशल थ्री फेंकना पड़ेगा। मैं स्पेशल वन फेंकना नहीं चाहता क्योंकि इन्फेक्शन हट जाएगा शॉक से, एंड मैं स्पेशल थ्री ही फेंकने वाला हूँ इसे। आ, यहाँ पे जो इसके स्पेशल्स है कभी कभी इवेड हो जाते हैं कभी कभी इवेड नहीं होते हैं, इसलिए ब्लॉक डैमेज ले ले के ही मैं यहाँ पे 50 आई थिंक 66 परसेंट पे पहुँच चुका हूँ। ये किया मैंने शील्ड को ऑफ़ एंड अब थी मेरे को लगता है मेरे को स्पेशल थ्री छोड़ देना चाहिए। आ, वैसे। ओके सेवनटीन परसेंट यार मैं स्पेशल थ्री अब ऐसा मारना चाहता हूँ ताकि ये मर ही जाए बंदा ज़िंदा ना रहे। इलेवन परसेंट है इसकी हेल्थ अभी एंड टेन परसेंट पे पहुंचा दिया मैंने eight percent six percent and यहाँ पे दिया मैंने हैवी एंड अब जाके मेरे को स्पेशल थ्री यूज़ करना है। शील्ड ऑफ़ है तो ये शायद मर जाएगा अब मुझे लगता है। ओके टू परसेंट एंड ये नहीं मरा। ओके फाइन ठीक है, मुझे यहाँ अरे शिट मेरा कॉम्बोमीटर भी गया भाई। एंड मैं मार पड़ ही जाती है आखिरकार। ओके यहाँ पे अगर अब मैं मारता हूँ तो मर जाएगा, बढ़िया। तो शील्ड ऑन रह के नहीं मारना है शील्ड ऑफ़ करके ही मारना है। चलते हैं नेक्स्ट फाइट पे। पहली फाइट अनोइंग थी जो मिस्टर सिनिस्टर के साथ ही अनोइंग फाइट थी वो। अब दूसरी फाइट जो है क्लास एडवांटेज है हरकुलीस है यहाँ पे। शील्ड हमें ज़्यादा से ज़्यादा टाइम लगाना पड़ेगा, पहले ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम कर देते हैं, उसके बाद में आप लोगों को पता है अल्ट्रॉन भी अनोइंग है क्योंकि ये इवेड करता है। शील्ड को मैंने आई थिंक मैंने तीन बार ही नॉकआउट कर दिया है, तीन बार और नॉकआउट करना पड़ेगा। ओके यहाँ पे इवेड कर लिया इसने क्योंकि इवेड आ गया था इसका। ओके यहाँ पे इंटरसेप्ट किया। मेरे पास कितने चार फीट्स हैं मेरे पास, पाँच फीट्स हैं मेरे पास, और यहाँ पे शील्ड ऑफ़ कर दिया आगे। अगर शिट मार पड़ गई यहाँ पे। लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है। आ, हम यहाँ पे इसको मार चलाएँगे। अरे शिट मेरे को लगा ये बंदा मारने आएगा इन, ठीक है, मेरे को लगा था मैं स्पेशल इंटरसेप्ट करूँगा, लेकिन ठीक है, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। हर्ट लॉकर टू लगा हुआ है। यहाँ पे करते हैं नॉकआउट इसे फिर से, एंड शील्ड का टाइम थोड़ा और बढ़ गया है। अबे कितनी दूर से मारा इसने हैवी मेरे को भाई, आधे ग्राउंड कवर कर गया भाई ये तो। ठीक है, यहाँ पे स्पेशल इंटरसेप्ट तो दिया हमने वन पे, एंड भाई बहुत दूर से मार गया यार हैवी तो। चलो कोई दिक्कत की बात नहीं है, हमको वैसे भी इसे मारना ही है। ओके, इसका जो ये है प्रोसेसिंग आ रहा है, सेल्फ रिपेयर हो रहा है ये तो मेरे को स्टन करना। अरे भाई कितनी दूर से पड़ रही है मार मुझे। ठीक है कोई नहीं, हर्ट लॉकर वन लगा है तो स्पेशल टू छोड़ना पड़ेगा या तो स्पेशल थ्री छोड़ना पड़ेगा मुझे। वैसे अगर देखा जाए अल्ट्रॉन को मारना आसान नहीं है, बस इसके जो इवेड पे जो इवेड साइकिल आता है उस चीज़ का हमें ध्यान रखना होता है। बाकी सिंपल फाइट है, बस इस चीज़ का ध्यान रखो कि यार इवेड में इसको बिल्कुल भी हिट करने की कोशिश मत करो। ठीक है, यहाँ पे हम इसको शील्ड ऑफ करेंगे एंड आई थिंक अब मार सकता हूँ मैं इसे। बहुत बढ़िया, मार मर गया ये भी। चलते हैं नेक्स्ट फाइट पे। ओके तो गाइज अगर आप लोगों को पता होगा एक नोड था, जब भी हम टेक अटैकर यूज़ करेंगे उसका स्पेशल यूज़ करेंगे तो सामने वाला बंदा जो है वो हील ब्लॉक होगा। अगर हील ब्लॉक में हमने फ्यूरी गेन किया तो हमारा अटैक रेटिंग बढ़ जाएगा। फ्यूरी तो नहीं मिलेगा, लेकिन जब भी मैं स्पेशल यूज़ करूँगा तो सामने वाला जो ये ओल्ड मैन लोगन है जो रीजन करता रहता है, ये हील ब्लॉक ज़रूर होगा और वही मुझे चाहिए इस फाइट में। फ्यूरी का कोई चक्कर नहीं है यहाँ पे। एंड मैं इसका पावर बर्न करना चाहता हूँ। लेट्स सी, देखते हैं पावर बर्न कर पाए। ओके कर दिया मैंने पावर बर्न। इसका हील ब्लॉक भी है ये, तो बंदा हील भी नहीं करेगा। एंड एट सेकंड के लिए हील ब्लॉक है ये।
एंड मेरे को इसका शील्ड अभी और ऑफ करना पड़ेगा ताकि जो यहाँ पे, ओके बढ़िया, दो हैवी हमने स्पैम कर दिए हैं। एंड एक और बार मेरे ख्याल से मेरे को एक और बार इसको नॉकआउट करना पड़ेगा ताकि यहाँ पे शील्ड जो है मैक्सिमम टाइम पे पहुँच जाए। आई थिंक अब पहुँच गया होगा शायद से, मुझे लग रहा है ऐसा। ओके मैक्सिमम टाइम पे पहुँच चुका है शील्ड। हर्ट लॉकर टू लगा है तो मैं टू तो यूज़ नहीं कर सकता, लेकिन मुझे स्पेशल थ्री यूज़ करना पड़ेगा क्योंकि पावर अपने पास होगी। ओ भाई मैंने कैसे हैवी मारा ये, अबे किस्मत बहुत अच्छी थी भाई, भाई साहब किस्मत अच्छी थी, यहाँ पे पड़ी नहीं मार, मैंने हैवी स्पैम कर दिया था यार वहाँ पे। ओके स्पेशल थ्री हम जब भी छोड़ेंगे तो पावर बर्न कर लेंगे फिफ्टी परसेंट इसका, एंड प्लस शॉक भी दे देंगे हम यहाँ पे। शील्ड ऑफ है, आई थिंक सो मर जाए प्लीज़ यार, मर जाना, शील्ड ऑफ है। ओह नो मैन, चार परसेंट अभी बचा है तो मेरे को नॉकआउट करना ही पड़ेगा इसको अब। ओके uh, मैंने कर दिया यहाँ पे शील्ड ऑफ, अब मार सकता हूँ मैं इसे वैसे, भाई मार मत देना मेरे को अब तू। अरे शील्ड फिर से इसका शील्ड जो है वो ऑन हो गया यार। ठीक है मैं स्पेशल वन छोड़ूँ, उस पर ये स्टन भी हो जाएगा एंड मैं यहाँ पे हैवी भी स्पैम कर पाऊंगा। ठीक है ये फाइट ओवर हो गई, आसानी से फाइट ओवर हो गई, एंड में थोड़ी दिक्कत आती है। चलते हैं नेक्स्ट फाइट में। ओके गाइस, फाइट है गिलोटिन के साथ में। यहाँ पे मैं हर एक फाइट के लिए काउंटर लेके आया हूँ, तो क्लास एडवांटेज के साथ ही लड़ने वाला हूँ मैं, बिल्कुल भी ऐसे नहीं खेलने वाला यहाँ पे। एंड हमारा जो शील्ड है, मुझे पहले इसको नॉकआउट करना पड़ेगा ताकि जो शील्ड है वो मैक्सिमम टाइम पे पहुँचे, एंड then उसके बाद में हम स्पेशल टू दे के भी स्टन कर सकते हैं। वैसे इसे यहाँ पे हैवी स्पैम हो गए दो बारी, बहुत ही बढ़िया। एंड यहाँ पे एक और बार हैवी स्पैम कर सकता हूँ। शील्ड एक सेकंड हो गया शायद मेरे ख्याल से ही शील्ड का। एंड देखते हैं, लेट्स सी मैं स्पेशल थ्री यूज़ करूँ या स्पेशल वन, देखना पड़ेगा एक बार। स्पेशल टू भी यूज़ कर सकता हूँ वैसे। ओके इसका अगर मैंने यहाँ पे स्पेशल वन पड़ गया मुझे तो फिर मैं अपने स्पेशल को यूज़ नहीं कर पाऊँगा क्योंकि पेन लिंक आ जाएगा। तो मेरे को जब भी मैं स्पेशल यूज़ करूँगा जितना डैमेज होगा वो रिफ्लेक्ट ही होगा मुझे, तो मैं इसका स्पेशल वन बिल्कुल भी नहीं लेना चाहता गिलोटिन का। मुझे यहाँ पे नॉकआउट करना पड़ेगा। ये किया मैंने नॉकआउट अगेन एंड अरे मैं स्पेशल थ्री छोड़ने वाला था, इस बंदे ने छोड़ दिया आगे से वहाँ से यार। ठीक है कोई नहीं, ये किया मैंने नॉकआउट एंड आई थिंक अब स्पेशल थ्री, अरे शिट फिर शील्ड का टाइम गया। ठीक है कोई नहीं, मैं छोड़ रहा हूँ यार स्पेशल थ्री। ओके सिक्सटी नाइन परसेंट पे है, लेट्स सी देखते हैं। ये पहुंचा फिफ्टी एट परसेंट पे। ठीक है शील्ड ऑफ है थोड़ी देर के लिए एंड एक और बार नॉकआउट कर दिया। आई थिंक मैक्सिमम टाइम हो गया होगा अब शायद से, मुझे लग रहा है। हर्ट लॉकर वन थ्री लगा हुआ है तो हमको वन या टू छोड़ना होगा स्पेशल को। हम थ्री भी छोड़ सकते हैं, लेकिन फिर मुझे जल्दी से जल्दी पाँच सेकंड के अंदर हैवी फेंकना पड़ेगा ताकि हर्ट लॉकर का जो ब्लास्ट है वो उससे बच पाए। ठीक है पेन लिंक आ गया। अगर मैंने यहाँ पे स्पेशल छोड़ा तो मुझे रिफ्लेक्ट होगा डैमेज। जब तक ये नहीं जाएगा तब तक मैं इसको ऐसे बेसिक ही फाइट करने वाला हूँ। पेन हर्ट लॉकर वन लगा है तो हमको स्पेशल टू या थ्री ही छोड़ना पड़ेगा, उसके अलावा अगर छोड़ा तो ब्लास्ट मिलेगा।
बर्स्ट डैमेज हो जाएगा सीधे। ओके स्पेशल टू मेरा रेडी है। यहाँ पे शील्ड भी ऑफ़ है। एंड ये 26 परसेंट पे पहुँचा है, मैंने किया यहाँ पे इसको स्टन एंड ये दिया मैंने हैवी एंड 12 परसेंट पे पहुँच गया है। स्पेशल टू छोड़ा उसने भी। हर्ट लॉकर वन छोड़ते हैं यहाँ पे। अरे शिट इसने ब्लॉक कर लिया भाई टाइमिंग में गड़बड़ हो गई यार शिट मैन भाई देख रहे हो तीन हिट में मेरे को कितना ऐसा खाया। ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है पेन लिंक से मैं हो जाऊँगा वैसे भी यहाँ पे थोड़ा बहुत हील हर्ट लॉकर वन लगा है तो मुझे स्पेशल टू ही छोड़ना होगा ऐसे कुछ नहीं हो सकता। ओके यहाँ पे लाइफ साइकिल में क्या है कि अगर शील्ड ऑफ़ नहीं होगा तो पाँच परसेंट रीजन होगा, ठीक है, दस परसेंट नहीं होगा। ओके मैंने हैवी गया मैं, क्योंकि मुझे मैंने यहाँ पे स्पेशल वन छोड़ा और उसकी वजह से क्या हुआ, मेरे को ब्लास्ट मिला और इसने भी मारा मुझे तो यहाँ पे नॉकआउट हो गया। कोई नहीं, दूसरा चैंपियन लेके जाते हैं। ओके, तो गाइज यहाँ पे फोर परसेंट बची है इसकी हेल्थ। अब मुझे बार बार हैवी ही स्पैम करने होंगे ताकि जो शील्ड का टाइम है वो थोड़ा जल्दी से बढ़ जाए एंड ये मरे। तो देखते हैं। ओके अगेन मैंने नॉकआउट कर दिया इसको, अगेन मुझे नॉकआउट करना होगा इसको। यार मैं एक बार रीपैरी सीख लूँ ना भाई, मैं रीपैरी अगर सीख गया बैंड बजा दूँगा मैं इसकी, मैं सबकी बैंड बजा दूँगा अगर रीपैरी सीखा। मेरे को रीपैरी करना नहीं आता है, लेकिन मैं तब भी इतना अच्छा ठीक ठाक खेल लेता हूँ। अगर रिपेयरी करना सीख गया मैं, इनकी बैंड बज जाएगी भाई, मैं मेरे रिवाइव भी यूज़ ना हो। सेबर टूथ से लड़ना है तो वॉरलॉक ही बेस्ट ऑप्शन है और कोई बेस्ट ऑप्शन नहीं है। बेस्ट ऑप्शन दूसरा है कि हील ब्लॉक होना चाहिए अगर कोई आप चैंपियन यूज़ कर रहे हो। एंड अगेन यहाँ पे एक चीज़ का मेरे को अच्छा लगा जो मैंने यूज़ किया, हील ब्लॉक है, मैंने हीलिंग बॉल्स यूज़ की यहाँ पे लेवल सिक्स की, जो कि मैंने कैवलियर इवेंट से ख़रीदी थी, जो कि कंप्लीट करने के बाद आता है। तो अच्छा हुआ मेरे यहाँ पे थोड़ी बॉल्स यूज़ हुई। यार मैं परेशान हो गया था क्योंकि मेरे को ना यार दुख बड़ा होगा, मेरा एक्सपायर होगा जब सामान, आ, मतलब रिवाइव्स एक्सपायर होंगे, हीलिंग बॉल्स एक्सपायर होंगे, मुझे बहुत दुख होगा। इससे अच्छा है रीयूज़ हो, क्योंकि फिर उसी में तो फन है यार। तुम अगर पड़े पड़े तुम्हारे पास रिवाइव ख़त्म एक्सपायर हो रहे हैं, क्या फन है भाई। तुम इतने भी प्रो मत बन जाओ, इतना भी प्रो बन के क्या ही करना है भाई, मज़ा भी नहीं आता है गेम में, फिर सब कुछ अच्छा आसान लगता है। इसलिए रिवाइव भी यूज़ होते रहने चाहिए। पता चलता है सामने वाले को डर लगा रहता है कि भाई अब दो ही रिवाइव बच गए तो क्या करेंगे, हमको फाइट अच्छा करना करना पड़ेगा। ऐसे अगर इन्वेंट्री में स्टैश में पंद्रह पड़े हैं, एक्सपायर होने वाले हैं, क्या बंदे को डर भी नहीं, रेकलेस खेलूँगा मैं, ऐसी ही मस्ती में खेलूँगा मैं, ना ही मेरे को मज़ा आएगा फाइट करने में, मेरे लिए आसान हो जाएगा। इसलिए मैं चाह रहा हूँ भाई यहाँ पे रिवाइव यूज़ हो ताकि मेरे को दिमाग में रहे मैंने इन्वेंट्री में रिवाइव बचे नहीं है, मुझे अच्छा ही खेलना है, मेरे को फाइट को अच्छा खेलना है। ओके, यहाँ पे स्पेशल थ्री यूज़ करना पड़ेगा क्योंकि हर्ट लॉकर टू लगा है, ऑब्वियस सी बात है। सेबर टूथ से फाइट करनी है, warlock is the best option क्योंकि जितनी हिट्स मारोगे उतनी बार ये रीजन पैसिव लेगा एंड वो ब्लॉक करने के लिए तो आपको पता ही है यार। मैं तो बोलता हूँ जो वॉरलॉक है वो अल्टीमेट चैंपियन है।
Marvel contest of champion का। कोई आंसर नहीं है तो वॉरलॉक लेके जाओ। इंसरनेट इम्यून है ब्लीड इम्यून है कोल्ड स्नैप इम्यून है फ्रॉस्ट बाइट इम्यून है। इंसरनेट इम्यून नहीं है सॉरी पॉइजन इम्यून है। हील ब्लॉक कर लेता है पावर बर्न कर लेता है डीजन दे देता है। एंड भाई और क्या चाहिए, इतनी सारी एबिलिटी तो है इसमें वॉरलॉक में। बस मेरे को सिक्स स्टार का वेट है, मैं इसको रैंक थ्री पे लेके जाऊँ सिक्स स्टार वाले को। और इसको अवेकनिंग की ज़रूरत भी नहीं है। अगेन स्पेशल थ्री लगा हुआ हर्ट लॉकर थ्री लगा है तो हमें ये फाइट स्लो है वॉरलॉक का डैमेज कम है, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं एबिलिटी इतनी ज़्यादा है कि भाई तुम्हें डैमेज को कोई फिक्र ही नहीं लेनी है। तुम आराम से लपेट लोगे इसको। ओके मैं स्पेशल टू ही छोड़ूँगा। अरे भाई ये पड़ गई। मैं स्पेशल टू छोड़ूँगा यार, क्योंकि स्पेशल थ्री छोड़ता तो मैं मैं मेरे को ही, फिर मेरे को पूरी फाइट कॉम्बो से लड़नी पड़ती। ओके स्पेशल टू का हर्ट लॉकर लगा है। हमें स्पेशल वन नहीं तो स्पेशल थ्री छोड़ना होगा। मैं स्पेशल थ्री पे ही इंटरेस्टेड हूँ। मेरे को स्पेशल थ्री ही मारना है इसको। ये दिया मैंने ही ब्लीड इसको। एंड ये ब्लीड डैमेज क्यों नहीं ले रहा ब्लीड का भाई? क्या दिक्कत है? ब्लीड का डैमेज नहीं लिया इसे, है ना? हाँ यार डैमेज ओवर टाइम नहीं मिल रहा है इसको। हाँ ब्लीड का डैमेज नहीं ले रहा है ये। ओके तीन हैवी स्पैम कर दिए, बहुत ही बढ़िया। ओके यहाँ पे इन्फेक्शन हट गई है क्या? हाँ। ओके अब ठीक है। ओके सेवन परसेंट हेल्थ है इसकी। एंड यहाँ पे आ, मैं स्पेशल थ्री क्यों नहीं छोड़ रहा हूँ मेरे को भी नहीं पता। मैं शायद ऐसे ही मारूँगा। ओके मेरे को नॉकआउट करना पड़ेगा ना पहले से हाँ। तो मुझे पहले इसको नॉकआउट करना है। ये किया मैंने यहाँ पे नॉकआउट एंड अब स्पेशल थ्री छोड़ेंगे। अब ये अब ये एंड है इसका। तो ये फाइट भी आसानी से ओवर होगी। कुछ हिट्स पड़ी लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है। जब तक तुम्हारी टीम नॉकआउट नहीं है तब तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके फाइट यहाँ पे है गिलेटिन 2099 के साथ में। तो हमें यहाँ पे स्पेशल वन को पहले फेंकना पड़ेगा क्योंकि ट्रू सेंस लाना पड़ेगा। आप सभी लोगों को पता है ये फेज़ में जाती है तो उससे थोड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, उससे थोड़ी नहीं काफ़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो हमें स्पेशल वन तो छोड़ना ही पड़ेगा बार बार। तो देखते हैं कैसी फाइट जाती है। फ़िलहाल हमने इसको अच्छे से मार लिया। यहाँ तो स्पेशल टू पे इसको कर दो पुश, क्योंकि पावर ड्रेन भी नहीं कर पाएगी, ये स्पेशल वन पे करती है ना पावर ड्रेन। ओके हमने यहाँ पे स्पेशल इंटरसेप्ट किया, बहुत बढ़िया, एंड पावर ड्रेन कर दिया असी ने, इसने अगेन मेरा। तो अब ये फेज़ में जाएगी तो हम यहाँ पे टैकल कर लेंगे उस चीज़ को। ट्रू सेंस एक्टिव है मेरा अभी फ़िलहाल। यहाँ पे हमने नॉकडाउन किया, यहाँ पे एक और नॉकडाउन करते हैं इसे, एंड यहाँ पे अगेन नॉकआउट किया, नॉकआउट कर दिया। सेवन परसेंट हेल्थ है इसकी। एक नॉकआउट अगर और कर दिया ना, ये डाउन है यार, मुझे लग रहा है ये डाउन है, ये मर जाएगी। ओके रीजन किया, मेरे को नॉकआउट करना ही पड़ेगा इसको। ये किया मैंने नॉकआउट एंड ये डन है यार। ओह नाइन परसेंट हेल्थ है इसकी अभी भी। ओके थ्री परसेंट हेल्थ है भाई, ज़्यादा ही डैमेज दे रहा है हरकुलिस। कुछ डिसएडवांटेज मिला मुझे यहाँ पे, इतना डैमेज नहीं होना चाहिए था इसका। मैं ज़्यादा ही डैमेज दे रहा था उसको, तब भी वो बार बार रीजन कर रही थी।
गाइज जो ये फाइट है ये काफ़ी लंबी फाइट है, मतलब इसमें काफ़ी मार पड़ी है, रिवाइव भी यूज़ हुए हैं। ELECTRO LUKE, देखो इसको मारने के लिए मतलब ये इलेक्ट्रो की तरह बिहेव करेगा आपको। आप जब भी इसको इलेक्ट्रो को जैसे आप मारते हो तो रिफ्लेक्ट करता है डैमेज। यहाँ पे कुछ नोड्स है, एरोगेंस है, कॉम्बो पार्टी है, मतलब कॉम्बो लॉस्ट हुआ तो क्या होगा बंदे को, कॉम्बो अगर लॉस्ट हुआ फोर्टी परसेंट और डिफेंडर अटैक, ओके हमें डैमेज मिलेगा। Critical set when the attacker and the combo with the same attack guarantee critical है। When the defender reaches two bar of power they gain indefinite prowess, okay prowess मिलेगा। If the defender has ten prowess buff special attack become unblockable, okay तो मतलब इसको स्पेशल टू पे हमको पुश नहीं करना है, स्पेशल वन पे रखना है। ओके तो गाइज मैं आप लोगों को बता देता हूँ ELECTRO LUKE जो है यहाँ पे जो इसके स्पेशल होंगे वो ल्यूक केज की तरह होंगे, लेकिन ये बिहेव करेगा इलेक्ट्रो की तरह। यहाँ तो इसके स्पेशल भी आई थिंक स्पेशल भी इसके जो इलेक्ट्रो की तरह है, हाँ शायद वैसा ही कुछ सीन है। ओके तो मैं यहाँ पे यहाँ पे फैल्कन को इसलिए लेके आया हूँ क्योंकि मेरे को इसका रेड विंग एक बार मैंने स्कैन आउट कर दिया, इसको रेड विंग एक्टिव कर दिया, उसकी वजह से मेरे को रिफ्लेक्ट नहीं करेगा डैमेज। मुझे हमेशा इसे रेड विंग को ही, रेड विंग रख के ही मारना पड़ेगा। यहाँ पे आप लोग देख रहे हो इसके स्पेशल है इलेक्ट्रो की तरह, मैं स्पेशल टू ही मारूंगा इसको। आप देखो मैंने इसको स्पेशल टू पे लेके गया हूँ तो इसको प्रोवस मिला है, इंडेफिनाइट प्रोवस मिल गया है। यहाँ पे रेड विंग मेरा एक्टिव है तो मुझे रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है डैमेज, लेकिन अगर मैं रेड विंग के अलावा मारूंगा इसको तो मुझे रिफ्लेक्ट होगा डैमेज। आप लोगों ने देखा रेड विंग लास्ट हिट जो पड़ा मुझे रिफ्लेक्ट हुआ डैमेज। मुझे अब वेट करना है जब तक मेरा रेड विंग जो है वापस से नहीं आ जाता, उसके बाद में मुझे स्कैन करना पड़ेगा अगेन। एंड यहाँ पे स्टार्टिंग में फाइट में मार पड़ गई तो थोड़ा ओके यहाँ पे मार पड़ गई, हमने 79% पे पहुँचा दिया है इसको, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है। मेरे पास फैल्कन ही था इसे मारने के लिए, और किसी चैंपियन को यूज़ करूँगा वो बेवकूफ़ी है, तो मैं फैल्कन को ही बार बार रिवाइव में डालने वाला हूँ। लेकिन मेरे पास तीन चैंपियन अभी भी बचे हुए हैं अपनी टीम में, तो जितना मैं मार सकता हूँ उतना मैं मारूंगा, उसके बाद मैं फैल्कन से ही रिवाइव करने वाला हूँ, क्योंकि ये डैमेज रिफ्लेक्ट करने वाला है तो वो प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होने वाली है उस चीज़ से। डैमेज ओवर टाइम नहीं दे सकते इसको हम। यहाँ पे आप लोग देख रहे हो डैमेज रिफ्लेक्ट हो रहा है, जितना ज़्यादा क्रिटिकल हिट दोगे उतना ज़्यादा डैमेज आपको रिफ्लेक्ट करेगा ये यहाँ पे। एंड अगेन डैम पड़ी मार, इंडिस्ट्रक्टेबल इसका आने वाला है वैसे भी, हमें वो भी ध्यान में रखना पड़ेगा। यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कम मैंने कितना ही मारा है इसको एंड डैमेज मैं खुद ही मर गया हूँ। तो फैल्कन आपको वो वाला चैंपियन लाना है जो एनर्जी डैमेज नहीं देता है, एनर्जी डैमेज नहीं देता है, फिजिकल डैमेज डील करता है। जैसे फैल्कन है फिजिकल डैमेज भी डील करता है। मुझे और नहीं पता यार, सच्ची में बताऊँ मुझे और कोई नहीं पता कि कौन फिजिकल डैमेज रिफ्लेक्ट मतलब लेता नहीं है। मेरे पास फैल्कन था, मैंने यूट्यूब की वीडियो से देखा एम सी ओ सी न्यूब की नूब की वीडियो से देखा, उसके बाद फैल्कन था, उसने फैल्कन से मारा तो मैंने फैल्कन ही लेके आया, मेरे पास था, मैंने अपग्रेड किया एंड लेके आया मैं। मेरे को और नहीं पता भाई इसका काउंटर कौन है। अगर किसी को करना है तो भाई प्लीज़ काउंटर देख लेना अपने लिए, फैल्कन हो तो बढ़िया है, बाकी मुझे नहीं पता यार कौन इसको मार पाएगा। एनीवे हमने 69 परसेंट पे इसे पहुंचाया है। अभी मेरे पास ब्लैक विडो बची है शायद, हाँ ब्लैक विडो बची है, उससे भी ट्राई कर लेते हैं। उसके बाद में हरकुलीस है, उससे भी ट्राई कर लेंगे। ओके, पहले हरकुलीस से ट्राई कर लेते हैं। Let's see, देखते हैं हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे, क्या हो सकता है यहाँ पे। ओके, इनडिस्ट्रक्टेबल है, देखो यहाँ पे रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा क्योंकि हम डैमेज ही डील नहीं कर रहे उसको, तो रिफ्लेक्ट क्या होगा। ओके ठीक है, यहाँ पे डैमेज डील होने लगा है, हमें रिफ्लेक्ट होने लगा है वापस से डैमेज। कोई दिक्कत की बात नहीं है, जितना हम मार सकते हैं हम मारेंगे, जितना हम मार सकते हैं उतना मार सकते हैं। और कॉम्बो पार्टी देखो यहाँ पे एरोगेंस, मतलब हर दस हिट में मेरे को फैल्टर मिल रहा है, तो मेरे कॉम्बो पार्टी यहाँ पे कॉम्बो जो है वो डील मतलब मिस हो रहा है, कॉम्बो टूट रहा है, जिसकी वजह से मुझे मार पड़ती है। एंड डैमेज भी बर्स्ट डैमेज मिलता है forty percent of the defenders attack. ठीक है, स्पेशल थ्री एक्टिव है मेरा, इन इमोर्टैलिटी भी है, फोर्टी थ्री परसेंट है ना। Let's see, देखते हैं कितना बचेगा ये। अरे भाई इसको इंडिस्ट्रक्टेबल था यार, शिट, मेरा स्पेशल थ्री वेस्ट हो गया यार। ओके, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम फैल्कन को करेंगे। फैल्कन का जो रेड रेड विंग है उससे बहुत सारी चीज़ें, एक तो डैमेज रिफ्लेक्ट नहीं होता, दूसरा फैल्टर नहीं मिलता है आपको, फैल्टर को भी वो बाईपास करता है, डैमेज रिफ्लेक्शन को भी बाईपास करता है, तो बाकी और आई थिंक इवेड को भी बाईपास करता है, इवेड वैसे करेगा नहीं है, तो ये चीज़ है, इसलिए मैं फैल्कन को लेके आया था। ओके, इनडिस्ट्रक्टेबल है इसका, तो मैं यहाँ पे ये देखो ब्लीड इम्यून है ये बंदा, तो मैं यहाँ पे पावर गेन कर रहा हूँ, ब्लीड इम्यून है तो पावर गेन कर रहा हूँ। ओके ओके फैल्टर मिल चुका है मुझे, पैसिव फैल्टर मिला है। हर दस हिट पे हमें क्रुएलिटी मिलेगी। ओके, यहाँ पे डैमेज हुआ, कॉम्बो पार्टी लॉस्ट हुई एंड मेरे को forty percent of the damage defender का डील हुआ। यहाँ पे हमने अगेन स्पेशल टू अगर मैं छोड़ूंगा, लेकिन कोई दिक्कत वो फिर प्रॉब्लम, मैं यहाँ पे भूल रहा था बार बार एरोगेंस है, जिसकी वजह से हमें फैल्टर मिलेगा हर दस में, दसवें हिट पे फैल्टर मिलेगा तीन सेकंड के लिए। तो वो चीज़ ध्यान में रखना, सब चीज़ें ध्यान में रखना बहुत मुश्किल हो जाता है फाइट में। लेकिन जो अब अपडेट आने वाला है तो उस चीज़ से हम ध्यान रख सकते हैं। अपडेट आने वाला है छः सितंबर को अपडेट आएगा, उस चीज़ में उस चीज़ से बहुत कुछ फ़ायदा हो जाएगा हमें फ़ाइट में, हम बार बार नोट्स पढ़ सकते हैं। एंड आई थिंक अब सारी टीम मेरी नॉकआउट हो चुकी है, फैल्कन को करते हैं रिवाइव एंड इसी से मारना मारूंगा मैं अब। ओके, तो गाइज यहाँ पे आ गया हूँ मैं इसको रिवाइव करके। यहाँ पे रेड स्विंग रेड विंग हमने लॉक ऑन कर दिया है, अब हम इसको डैमेज डील कर सकते हैं। हमें ओ शिट मैन पड़ गई यार, ओ नो यार।
मार पड़ गई यार। ठीक है, थोड़ा बहुत रीजन तो करूँगा, लेकिन यार मार पड़ गई यार शिट मैन मैं स्पेशल टू ही फेंकने वाला हूँ इसको, मैं ऐसे नहीं मारने वाला इसको। स्पेशल टू अगेन देते हैं इसको, यहाँ पे लॉक ऑन है। ये दिया स्पेशल टू नाइनटीन के का डैमेज भाई। ओके मेरा रेड विंग हट गया है तो मेरे को टाइम का थोड़ा देखना पड़ेगा। थोड़ा और थोड़ी देर वेट करना पड़ेगा हमें। ओके मैं अब स्कैन कर सकता हूँ। ओके रेड विंग ये हो गया लॉक ऑन बढ़िया, अब मार सकते हैं इसे फिर से। नाइनटीन परसेंट है अभी भी। भाई क्रिटिकल डैमेज देख रहे हो आप लोग, क्या मिल रहा है? अमेजिंग मैंने हंड्रेड सिग्नेचर स्टोन रखा हुआ, अरे शिट मैं डेक्स करने के चक्करों में मार पड़ गई। दस परसेंट हेल्थ रहती है इसकी। ओके गाइज आ गए यहाँ पे रिवाइव मार के एक और ट्वेंटी का एंड इंडिस्ट्रक्टेबल है तो उस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखना होगा। पहले चलते हैं स्कैन करते हैं, इसको लॉक ऑन करते हैं एंड अब मार सकते हैं हम इसे आराम से। तो यहाँ पे डैमेज दे सकते हैं हम काफ़ी ज़्यादा डैमेज सेवन के का यहाँ पे क्रिटिकल हिट मिल रहा है भाई। लास्ट हिट भी क्रिटिकल होगा सेवन के का। थ्री परसेंट ओ अगेन मैं इसको डेक्स करने के चक्करों में मार पड़ गई यार। ब्लॉक डैमेज ले लूँ मैं तो वही रहेगा, ठीक। ओके तो गाइज़ तीसरा रिवाइव मार के आया हूँ मैं तो आई होप कि यहाँ पे अब मर जाएगा बंदा। लॉक ऑन तो कर दिया हमने, ठीक है, अब देखते हैं ट्राई करते हैं मार के। ओके ये फाइट ओवर है, ठीक है। तो ये फाइट आसान थी वैसे बस आप, मेरे पास काउंटर अच्छा था तो भाई इसलिए मैं मार पाया, वरना मेरी बैंड बच जाती। सच बता रहा हूँ, अगर मेरे पास काउंटर नहीं होता तो मेरी बैंड बच जाती। अगर आपके पास भी फैल्कन है तो ठीक है, नहीं तो अगर नहीं है तो एम सी ओ सी नूब की वीडियो देखो, उसने काउंटर्स बताए हैं ल्यू ELECTRO LUKE के लिए। तो अगर कोई काउंटर है तो ले जाओ, अगर काउंटर नहीं है वेट करो भाई, इसमें बैंड बच जाएगी करते करते। तो आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा वीडियो। मिलूंगा जल्दी नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, बाय बाय।
खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।